हेलो बच्चों, हमारा क्वेश्चन है a particle is projected with velocity 20 root two metre per second at 45 degree with horizontal. After one second match the following table. तो बच्चों ये मैचिंग वाले क्वेश्चंस हैं, हमको कॉलम वन और कॉलम टू को मैच करना है। सबसे पहले हम क्वेश्चन समझते हैं, बाद में इसको हम सॉल्व करेंगे। ये ग्राउंड है, इस ग्राउंड से किसी बॉडी को जिसकी velocity है 20 root two metre per second 45 degree पर प्रोजेक्ट कर दिया गया है और ये यहाँ पर ये ऐसे गिरेगी, ठीक। अब हमसे पूछा गया है कि after one second average velocity, change in velocity और इंस्टेंटेनियस velocity क्या होगी। तो सबसे पहले बच्चों हम एवरेज velocity ढूंढते हैं। तो हमारा फॉर्मूला क्या कहता है एवरेज velocity का? एवरेज velocity होता है displacement upon time, displacement upon time. अब बच्चों डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? तो एक सेकेंड के बाद मान लीजिए ये बॉडी यहाँ पहुँच जाती है, तो इसने इस डायरेक्शन में कुछ डिस्टेंस कवर किया होगा, इस डायरेक्शन में कुछ डिस्टेंस कवर किया होगा, और इसकी हेल्प से हम ये डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये डिस्टेंस कितनी होगी? अगर ये u twenty root two है तो you x कितना हो जाएगा? Twenty root two cos forty five degree, और ये हो जाएगा twenty root two sine forty five degree. तो बच्चों velocity कितनी आएगी? अगर हम velocity x direction की देखें, cos 45 कैंसिल हो जाएगा रूट टू से, 20 मीटर पर सेकेंड, और यू वाई भी आ जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड। तो हमें डिस्प्लेसमेंट पूछा गया है, तो ये वाली जो वैल्यू है हमारी इनिशियल velocity है हमारी 20 इधर और ये 20 इधर, हमें तो डिस्प्लेसमेंट निकालना है। डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन में क्या होगा? Velocity into time. बच्चों velocity है 20, टाइम है 1, यह आ जाएगा 20 मीटर। और वाई डायरेक्शन की डिस्प्लेसमेंट क्या होगी? S is equal to U T plus half A T square. U है 20 into one minus half A की जगह जी, जी मतलब 10 इंटू वन, ये हो जाएगा 15, है ना, टू फाइव ज़ा ten, twenty minus five fifteen metre. Means बच्चों ये हमारी है 20 और ये हमारा है 15 मीटर। पाइथागोरस थ्योरम से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं 20 स्क्वायर माइनस 15 स्क्वायर, और टाइम तो 1 सेकेंड है, तो यहाँ से हम एवरेज वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं।
सॉरी प्लस ये हो जाएगा 400 और ये हो जाएगा 15 इंटू फिफ्टीन टू ट्वेंटी फाइव। यहाँ से सॉल्व करेंगे 625 और एवरेज वेलोसिटी की जो वैल्यू आई है वो हो जाएगी हमारी 25 मीटर पर सेकेंड। मतलब बच्चों ए का होगा क्यू, ऐसा कोई ऑप्शन है? एक ही ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। चलिए बी ऑप्शन को जरा सॉल्व किया जाए, बी को यहाँ सॉल्व करते हैं। अब हमसे पूछा जा रहा है चेंज इन वेलोसिटी कितनी होगी। तो बच्चों चेंज इन वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Final velocity minus initial velocity. Final velocity क्या है? एक सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी क्या होगी, जरा इसको यहाँ देख लेते हैं। वहाँ बहुत गंदगी हो गई है यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट होगा एक सेकंड के बाद, तो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है? ट्वेंटी है, वो तो चेंज होने वाली नहीं है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। अब ऊपर वाली वेलोसिटी जो होगी यहाँ पे, ये हमारी कितनी होगी? तो हमारे पास एक फॉर्मूला है v is equal to U plus A T. बच्चों u की वैल्यू क्या है हमारे पास? V, u की वैल्यू हमारे पास जो y डायरेक्शन की इनिशियल वेलोसिटी थी वो कितनी हमने कैलकुलेट करी थी? ट्वेंटी आई थी। माइनस ए की जगह हम क्या रखेंगे? टेन रखेंगे इंटू वन, तो यहाँ से आ जाएगा बच्चों ये वाली वैल्यू हमारी टेन। तो फाइनल वेलोसिटी क्या है हमारी? फाइनल वेलोसिटी है एक्स डायरेक्शन में twenty I cap plus ten J cap. उसी तरीके से इनिशियल वेलोसिटी क्या थी हमारी? इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी हमारी थी इस डायरेक्शन में twenty I cap minus twenty J cap, ठीक, ट्वेंटी आई कैप माइनस है ना बाहर, तो twenty I cap X direction की initial velocity minus Y direction की इनिशियल वेलोसिटी। बच्चों ये यहाँ से कैंसिल आउट और ये आ जाएगा ten J means ten metre per second, minus का कोई संबंध नहीं है, तो हमारे इसका हो जाएगा बी का आर, बी का हमारा हो जाएगा आर। फिर हमसे पूछा जा रहा है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इस पॉइंट पर इसकी स्पीड क्या होगी। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास क्या है सी के लिए, at t is equal to one second velocity जो एक्स डायरेक्शन में है बच्चों वो तो है हमारी रिमेन सेम होती है 20 मीटर पर सेकेंड। वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी क्या है हमारे पास, वो हमारे पास आई है 10 मीटर पर सेकेंड, हमने कैलकुलेट किया है।
अब हमें चाहिए यहाँ की इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस टेन का स्क्वायर, ये हो जाएगा फाइव हंड्रेड, ये हो जाएगा ten root five metre per second. तो इस पॉइंट की बच्चों वेलोसिटी हमारे पास आ गई, इसका हो जाएगा हमारा सी का पी, ठीक। तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.